Hello friends, welcome to my channel, welcome to Finacle 10 tutorial. Friends, अगर nominee आप ऐड करेंगे वो भी माइनर का, तो कैसे Finacle 10 में एंट्री करेंगे, क्या एक्स्ट्रा आपको ऐड करना पड़ेगा Finacle 10 में, इस वीडियो में मैं स्टेप बाय स्टेप आपको दिखाऊंगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। जो लोग मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, kindly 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 subscribe my channel immediately, क्योंकि सब्सक्राइबर भी बढ़ता रहे और चैनल भी चलता रहे। तो मुझे nominee ऐड करना है माइनर का, तो चलिए यहाँ पे मुझे टाइप करना है HACM, ये है आपका मेनू। फिर गो बटन क्लिक करना है। गो बटन क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए एक पेज ओपन होगा। यहाँ पे चार ऑप्शन है, एनक्वायर, मॉडिफाई, वेरीफाई, कैंसिल। तो मुझे मॉडिफाई करना है, तो मैंने मॉडिफाई ऑप्शन को यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया। फिर मुझे देना है अकाउंट नंबर, जिस अकाउंट आईडी में मुझे nominee को ऐड करना है माइनर का। यहाँ पे देने के बाद गो बटन क्लिक कीजिए। गो बटन क्लिक करने के बाद देखिए बाय डिफॉल्ट जो पेज आएगा दैट इज़ द स्कीम में आपका बहुत सारा टैब है। बाय डिफॉल्ट देखिए स्कीम में, स्कीम टैब में आप अभी एक्चुअली जो विजिट कर रहे हो वो स्कीम टैब में आप विजिट कर रहे हो। उसके बाद आप यहाँ पे एक बार देख सकते हैं कुछ अगर चेंजेस करना है, एक्स्ट्रा चेंजेस, नॉमिनेशंस। देखिए यहाँ पे नॉमिनेशंस जो चेक बॉक्स है उसको टिक कीजिएगा, तभी आप क्या क्या कर पाएंगे, नॉमिनेशन को ऐड कर पाएंगे। तो यहाँ पे टिक करने के बाद मुझे और एक टैब में जाना है, that is the nomination tab. तो नॉमिनेशन टैब में जाने के बाद पूरा डिटेल्स मुझे यहाँ पे एंट्री करना है। यहाँ पे मैंने एग्जाम्पल के हिसाब से nominee का नाम एक्स वाई जेड डाला है। एड्रेस के जगह में एड्रेस डाल दीजिएगा। रिलेशनशिप कुछ भी हो तो डाल दीजिएगा। यहाँ पे मैंने एग्जाम्पल एक दिखाया था, तो रिलेशनशिप डाल दीजिए। फिर पोस्टल कोड जो है पोस्टल कोड डाल दीजिए, स्टेट डाल दीजिए। अब बर्थ डेट जो है, अच्छा और एक चीज़ है nominee परसेंटेज। nominee परसेंटेज अगर 100% nominee, 100% nominee का मतलब है अगर एक ही nominee रहेगा, अगर मोर देन वन nominee रहेगा तो परसेंटेज आप चेंज कर सकते हो। तो यहाँ पे एक nominee है तो 100% डालना है। अब यहाँ पे आता है बर्थ डेट। अगर nominee माइनर है तो देखिएगा फॉर्म में लिखा रहेगा बर्थ डेट, वो डेट आपको डालना पड़ेगा। तो जैसे ही डेट डालेंगे, यहाँ पे 1/5/2012 में डाला, तो डालने के बाद देखिए guardian details, guardian details nominee अगर माइनर है that is the mandatory, otherwise आपको सबमिट नहीं करने देगा। तो यहाँ पे गार्जियन नेम देना है। फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पे दिया है एबीसी, एड्रेस के जगह में एड्रेस दीजिए, स्टेट दीजिए, पोस्टल कोड दीजिए, और एक है इंपॉर्टेंट थिंग गार्जियन कोड। देखिए यहाँ पे ऑप्शन आपको 5 मिल जाएगा, court appointed, C de facto guardian, F father, M mother, O others. तो जो भी है, जो भी रिलेशंस है वो आपको प्रॉपरली यहाँ पे एंट्री करना है। ये सब होने के बाद आपको क्या करना पड़ेगा, सबमिट बटन क्लिक करना पड़ेगा। जैसे सबमिट बटन क्लिक करेंगे, आपका जो nominee आप ऐड कर रहे हैं माइनर, वो आपका कंप्लीशन हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे मैं एक चीज़ और बता दूँ, विटनेस सर्टि-, विटनेस जो होता है, nominee अगर माइनर होता है तो विटनेस का साइन लगता है, वो आप फॉर्म में साइन करवा लीजिएगा। तो friends, hope you understand how to add nominee if the nominee is minor. Hope you like the video friends, and if you like the video then don't forget to subscribe my channel, like, share and comment. Thank you.